Hello guys, welcome back to another vlog. So आप सभी को तो पता ही होगा कि बिहार में खाने में बहुत सारी वैरायटीज होती हैं और स्पेशली ठंड के मौसम में ना वहाँ का एक पारंपरिक खाना बनता है जो कि है पिट्ठा, जो कि आज हम लोग घर में बनाने वाले हैं। और इस व्लॉग में मैं आप सभी के साथ उसकी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। वैसे तो पिट्ठा बहुत सारी चीजों का बनता है, जैसे कि दाल का, खसखस का और आलू का, लेकिन आज हमारे घर में बनने जा रहा है खोया का पिट्ठा। इस तरीके का स्वादिष्ट पिट्ठा बनाने के लिए आपको पांच चीजों की जरूरत होगी। सबसे पहले तो चावल का आटा, दूसरा चीज है खोया, तीसरा चीज है शक्कर, चौथा चीज है इलायची का पाउडर और पांचवा चीज है दूध। तो सबसे पहले हमें क्या करना है ना, सबसे पहले हमें चावल का आटा एक बड़े से परात में निकाल के उसका डो लगाना है और ये डो जो लगेगा ये हमेशा गर्म पानी से लगेगा। अगर आप लोग गर्म पानी से नहीं करोगे तो डो का वो टेक्सचर नहीं आ पाएगा। तो धीरे धीरे चावल के आटे में गर्म पानी को अच्छी तरीके से मिक्स करके इसका एक बहुत ही सॉफ्ट सा डो लगाना है ताकि पिट्ठा भी हमारा सॉफ्ट सॉफ्ट बने। चलो अब डो तो लग गया यहाँ पे, अब बारी है खोया तैयार करने की। तो खोया कैसे तैयार करना है, खोया में थोड़ा सा शक्कर या फिर चीनी या चीनी का बुरादा जो भी आप मिक्स करना चाहो वो मिक्स करके उसके बाद इसी में थोड़ा सा इलायची का पाउडर भी मिक्स करना है, उससे खोआ हमारा तैयार हो जाएगा। उसके बाद फिर क्या करना है, जो हमारा चावल का डो था उसको अच्छे तरीके से गर्म पानी लगा लगा के लगा लगा के उसके बीच में एक गड्ढा करना है और उसके अंदर इस खोया के फिलिंग को भर देना है। ये जो आटा है चावल का वो बहुत ही ज़्यादा डेलिकेट होता है, तो उसको बहुत ज़्यादा नाजुक तरीके से हैंडल करना होता है, लेकिन अगर आपको थोड़ी बहुत भी प्रैक्टिस होगी ना पराठे वराठे बनाने की तो आप इसे आराम से बना लोगे। इस पिट्ठा को बंद करते समय इसके जो कॉर्नर्स होते हैं, इसका जो माउथ होता है उसके ऊपर गर्म पानी से लगा के फिर इसको चिपकाना है, तो ये अच्छे तरीके से सील पैक हो जाएगा। और इसको आप किसी भी शेप में बना सकते हो, लंबा, चौड़ा, छोटा, मोटा, जो भी आपको मन करे उस शेप में बना सकते हो आप। फिर जब हमारा दूध उबल जाए तो उसके अंदर थोड़ा सा शक्कर डाल देना है या फिर चीनी अगर आप प्रेफर करें तो वो डाल देना। हम लोग खांड का यूज़ कर रहे हैं। वो डालने के बाद जब दूध अच्छे तरीके से उबल जाए फिर एक एक करके इसमें सारा पिट्ठा डाल देना है। जब आप ये पिट्ठा दूध के अंदर डालोगे तो आप नोटिस करना कि ये सारे के सारे पिट्ठे नीचे सिंक हो जाएंगे। और जब ये अच्छी तरीके से पक जाएगा, नॉर्मली इसको पकने में 10 मिनट लगता है, और जब ये अच्छे तरीके से पक जाएगा तो आप यहाँ पे देख रहे हैं ना कि ये हमारे सारे पिट्ठे यहाँ पे पक चुके हैं, तो ये ऊपर फ्लोट करने लगे हैं। तो जब आपका पिट्ठा ऊपर फ्लोट करने लग जाए it means it is done. तो जैसे ही आपका पिट्ठा तैयार हो जाए आप उसे एक एक करके आराम आराम से निकाल के, क्योंकि इसका फटने का बहुत डर रहता है, इसलिए एक एक करके आराम आराम से निकाल के किसी और यूटेंसिल में रख दें। बाय the way, हमारे घर में ना बहुत टाइम से एक नारियल रखा हुआ था जो कि किसी चीज़ में यूज़ ही नहीं आ रहा था, तो हमने सोचा कि नारियल का भी तो पिट्ठा बनता है, इसीलिए जो हमारा खोया था, जो हमने फिलिंग बनाया था, उसी के अंदर हम लोग ने थोड़ा सा डेसिकेटेड कोकोनट को ऐड कर दिया, जिससे पिट्ठा को एक अलग ही नया फ्लेवर मिल गया। और अब तो ये पिट्ठा और भी ज़्यादा लाजवाब टेस्ट करने वाला है।
तो भाई यहाँ मैं और चाची मिलके तो पिट्ठा को फिल कर रहे हैं और वहाँ मेरी मम्मी पिट्ठा को अच्छी तरीके से बना रही हैं, दूध में उबाल रही हैं और जो जो बन जा रहा है उसको एक एक करके एक अलग यूटेंसिल में साइड करते जा रही है। आप देख सकते हो कितना सारा पिट्ठा बना है हमारे घर में और ये हमारे घर में कम से कम तीन से चार दिन तो अब चलने ही वाला है। वैसे ये बन के तैयार हो गया है, तो चलिए अब इसको टेस्ट करते हैं। मेरा तो भैया फेवरेट है, सर्दियों में पिट्ठा इतना अच्छा लगता है, इतना अच्छा लगता है, उसके अंदर की जो खोया की फीलिंग है, ओहो, खा के इतना जो मजा आता है ना, मैं क्या बताऊं। वैसे हम बिहारियों की ना एक आदत होती है कि हम कभी भी एक स्वाद का खाना खा ही नहीं सकते। अगर तीखा है तो उसके साथ मीठा भी चाहिए, अगर मीठा है तो उसके साथ तीखा भी चाहिए। इसीलिए पिट्ठा के साथ साथ हमेशा हमारे घर में ये आलू की सब्जी भी बनती है।
तो ये था हमारा पिट्ठा का रेसिपी वीडियो, जो कि सच बताऊं ना तो इतना ज्यादा स्वादिष्ट लगता है खाने में। एक बार आप जरूर बना के खाइएगा और मैं कह रही हूँ आप सभी को, एक बार बनाओगे तो बार बार बनाओगे। और कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइए। Bye bye.